जै मसी की एक और अनुक्रहित दिन देने वाले प्रभू को सारी महिमा में देता हूँ अब सभी के साथ मैं मसी का अभिवादन बाटना चाहता हूँ आज प्रभू वचन से जो भाग हम मनन करेंगे वो है रूमियों के किताब आठवा अध्याय, 26 और 27 वाक्य इसी रीती से आत्मा भी हमारी दुर्बलता में सहायता करता है क्योंकि हम नहीं जानते कि प्रार्थना किस रीती जे करनी चाहिए परणतु आत्मा आप ही ऐसी आहें भर-भर कर जो बया से बाहर है हमारे लिए विन्ती करता है और मनों का जाचने वाला जानता है कि आत्मा की मनसा क्या है क्योंकि वह पवित्र लोगों के लिए परमेशर की इच्छा के अनुसार विंत्ती करता है इन अनुग्रहित वाक्यों से मध्यस्तता की प्रार्थना इंटसेसरी प्रे, विशय पर साथ मनन करने के लिए आईए हम प्रभू की शरण में हैं प्रियजन, हम कितना ही अधिक प्रार्थना करने वाली क्यों न हूँ लेकिन हमें निरंतर प्रभू से प्रार्थना कैसे करना है, यह सीखने की जरुरत है हम प्रभू से मांगें कि प्रभू मुझे प्रार्थना करना सिखा मसीह के चेलों ने भी मसी से कहा था कि प्रभू तू हमें प्रार्थना करना सिखा इसका एक कारण ये भी था कि यहुन्ना के चेलों को यहुन्ना ने प्रार्थना करना सिखाया था मसीही जीवन में हमें कई बातों को सीखना है उसमें से एक है कि हम प्रार्थना करना सीखे पड़े हुए वचन का गलत इस्तमाल करके आप ये कहने वाले ना बने कि मुझे प्रार्थना करना नहीं आता इसलिए में प्रार्थना नहीं करूंगा लेकिन इसके विपरीद हमें ये समझना है कि वच्चन की आधार पर पवित्रात्मा हमारी दुर्बलता को समझता है और आहें भर भर कर हमारे लिए विंती करता है इसको सरल भाशा में समझाएं तो जब एक व्यक्ति प्रार्थना में दुर्बल होता है तो उसके नौकरी के स्थान में या उसके सोने के समय में पवितरात्मा उसे प्रेरित करेगा कि वो प्रार्थना का प्रेयतने करे और जब वो ऐसा करेगा तो पवितरात्मा उस निर्बलता में ही हमारी प्रार्थना को स्विकार करेगा और हमारी विंती का उत्तर देगा इसलिए इसमें हमें क्या करना है जिब पवित्रात्मा अगवाई देता है हम जग कर प्रार्थना में घुटने टेकी अद्बूत रिती से प्रभू हमारी प्राथनाओं में काम करना चाहता है वो हमारी जीवन को बदलना चाहता है इस बात को हमें समझना है परमेशर ने हमें जहां पर भी रखा है वहां हमें परिवार के लिए, हमारे सवमुदाई के लिए, कलीसिया के लिए और हमारे देश के लिए हमें प्रार्थना करना है ये एक जिम्मेदारी है जो प्रभू ने हमें स्वापी है प्रभू हमसे यही चाहता है कि हमें प्रार्थना अच्छे से करनी नहीं आती है तो भी हम पूर्ण मन से प्रार्थने करें पर्मिश्वर हमें उत्तर देगा लेकिन ध्यान रखे प्रयात्न करके प्रार्थना करने की जिम्मेदारी आपकी है पवित्रात्मा आपको निरंतर उच्छसाहित करेगी कि आप प्रार्थना करें आपको उसके लिए तैयार होना होगा जब आप पूर्ण मन्द से प्रार्थना करेंगे तो प्रभू की योजना की अनुसर आपकी प्रार्थना का उत्तर आपके देश में, आपके समुदाय में, आपके परिवार और आपकी व्यक्ति के जीवन में दिखाई देगा मैंने एक किताब में ऐसा पढ़ा है, अमेरिका के एक प्रभू भक्त को उसकी नींद में से पवितरात्मी ने जगा कर एक अफरीका के प्रभू भक्त का नाम दे कर बताया, कि इस व्यक्ति के लिए प्रार्थना करना है गौर करें कि ये दोनों व्यक्ति एक दूसरे को नहीं जानते थे और पवितरात्मा की अगवाई में जब इस व्यक्ति के लिए प्रार्थना हुई, तब अफरीका का ये प्रभू दास अपने रोग के बिस्तर से उस रात उठकर चंगाई पाता है आज प्रभू में विश्राम कर रहे प्रभू के दास जेबी पीटर ने प्रभू की महीमा में कई गानों को लिखा है वो अपनी गवाही में कहते हैं कि एक रात जब वो अपनी पत्नी के साथ रार्थना कर रहे थी तब एक दूसरे देश में पवित्रात्मा ने एक दूसरे व्यक्ति को जगा कर कहा कि इस दास को तू इतने रुपे भेजना वो रुपे ठीक उतने ही थे जितने की उने जरुरत थी और ऐसे कही उदारण और भी है प्रभू हमसे भी निरंतर कहता है कि तू जग जा और आत्मा में मध्यस्तता की प्रार्थना करता रहे क्योंकि ऐसी आपकी प्रार्थना आत्मिक समुदाय में कही और किसी के लिए छुटकारेक कारण बनेगा प्रभू आपको बहुत आयत से आशिस दे आपका दिन अनुग रही दो जाय मसेगी